हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? वर्ल्ड ज्योग्राफी का ये जो सीरीज चल रहा है उसका आज हम नौवां चैप्टर डिस्कस करेंगे जो कि है Water in the Atmosphere. तो इस चैप्टर का आज हम डिस्कस करेंगे पार्ट टू। तो इससे पहले हम लोगों ने पार्ट वन ऑलरेडी डिस्कस कर लिया है। तो अगर आप लोग ये सीरीज फॉलो कर रहे हैं तो आपको पता होगा जो वर्ल्ड ज्योग्राफी के जो सिलेबस है उनमें से आठ चैप्टर जो हम लोगों ने स्टार्टिंग से डिस्कस कर लिए हैं, from the universe, the earth, interior of the earth, distribution of ocean and continents, landform and their evolution, atmospheric composition, solar radiation, heat balance and temperature, atmospheric circulation and weather system. तो इसका जो आज नौवां चैप्टर है Water in Atmosphere, तो इसका जो है हम पार्ट टू डिस्कस करेंगे। तो देखिए यहाँ पे वर्ल्ड ज्योग्राफी को इस तरीके से हम लोगों ने प्रिपेयर किया है, चाहे वो आपके प्रीलिम्स हो या फिर मेंस हो, दोनों की ही तैयारी आप इस सीरीज से कर सकते हैं। कुछ भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स आप प्रिपरेशन कर रहे हो, चाहे वो यूपीएससी हो, किसी भी स्टेट के पीएससी हो या कुछ भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स हो, इवन ज्योग्राफी के जो ऑप्शनल स्टूडेंट्स हैं उन लोग को भी यहाँ पे जो है काफी फायदा मिलेगा। तो अभी तक वर्ल्ड ज्योग्राफी के जितने भी वीडियोस हम लोगों ने डिस्कस किए हैं, सारे के सारे वीडियोस को प्लेलिस्ट बना के मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहां से आप उसको फॉलो कर सकते हैं। और इस वीडियो का जो नोट है आपको हमारे वेबसाइट में फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी। नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने वेबसाइट का लिंक दे दिया है, वहां से आप उसको फॉलो कर सकते हैं। तो बहुत कुछ चीज आज यहाँ पे डिस्कस करेंगे, तो इस वीडियो को एंड तक बिल्कुल देखते रहिएगा। और इससे पहले अगर आप लोगों ने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि आने वाले ऐसे ही वीडियोस के नोटिफिकेशन इसी तरह आपको मिलते रहे। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि यहाँ पे ऑलरेडी हम लोगों ने जो पार्ट वन डिस्कस किया हुआ है तो वो पार्ट वन प्लीज एक बार फॉलो कर लीजिएगा। तब यहाँ पे बेसिकली स्टार्टिंग से जो है वाटर साइकिल से हम लोगों ने जो शुरुआत की थी, यहाँ पे Evaporation क्या है, Condensation क्या है, Dew पॉइंट क्या है, तो थोड़ा सा यहाँ पे हम लोग इससे रिलेटेड डिस्कस करेंगे। तो थोड़ा सा अगर पुराना पार्ट आप लोग देख लेंगे तो आप लोग को समझने में भी काफी ईजी होगी। तो Evaporation जैसे कि ऑलरेडी हम लोगों ने डिस्कस किया था कि एक प्रोसेस है जिस प्रोसेस से जो वाटर होती है, ये वाटर जो है लिक्विड स्टेट से जो है यहाँ पे गैसियस स्टेट में ट्रांसफर होती है। अभी एक चीज देखिए, यहाँ पे दो प्रोसेस होती है, एक होती है Evaporation और एक होती है यहाँ पे जब हम लोग वाटर को हीट करती है, यानी कि जो बॉइलिंग प्रोसेस। तो बॉइलिंग प्रोसेस में क्या होता है कि वाटर को हम लोग हीट करते हैं, वाटर की जो टेम्परेचर है ये 100 डिग्री सेंटीग्रेड से ऊपर जब चली जाएगी तो ये ग्रेजुअली जो है वेपोराइज होना स्टार्ट होगी। लेकिन Evaporation में क्या होती है कि वो ये वाटर का जो टेम्परेचर है ये बढ़ता नहीं है, सेम रहता है यहाँ पे। तो यहाँ पे जो लिक्विड फॉर्म से यहाँ पे जो है गैसियस फॉर्म में ये वाटर जो है इवापोरेट होता रहता है। तो दोनों में ही एक देखिए यहाँ पे सनलाइट यहाँ पे गिर रही है, तो सनलाइट यहाँ पे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्टर है। और जो बॉइलिंग प्रोसेस में हम लोग आर्टिफिशियली क्या कर रहे हैं, इसको हीट, हम लोग हीट एनर्जी जो है यहाँ पे अप्लाई कर रहे हैं। तो दोनों ही सिचुएशन में जो है heat is one of the main point होता है जहां पे Evaporation होता है। तो बेसिकली यहाँ पे Evaporation के बारे में डिस्कस करेंगे। तो Evaporation जब हम लोग डिस्कस करते हैं तो देखिए कुछ कुछ यहाँ पे फैक्टर्स होती है, जो फैक्टर्स यहाँ पे बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है Evaporation में। पहला फैक्टर अगर आप यहाँ पे नॉर्मल आप यहाँ पे एज्यूम करने की कोशिश कीजिएगा कि amount of water available, amount of water available माने यहाँ पे एक सपोज मान लीजिए कि एक ऐसा एरिया है जहां पे वाटर बहुत ज्यादा है, तो इस एरिया से जितना वाटर एवापोरेट होगा एक स्मॉल एरिया से उससे कम वाटर इवापोरेट होगा। बेसिक चीज है यहाँ पे अमाउंट ऑफ वाटर अवेलेबल एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्टर होती है। टेम्परेचर, यहाँ पे टेम्परेचर अगर बहुत ही कम टेम्परेचर होगा तो वहां पे मतलब अगर मान लीजिए कि एक ऐसी जगह, उस जगह पे माइनस में टेम्परेचर है और एक जगह पे मान लीजिए कि वहां पे 40 डिग्री सेंटीग्रेड है, तो ऑब्वियसली 40 डिग्री सेंटीग्रेड जहां पे होगी वहां पे Evaporation रेट भी थोड़ी सी क्विकर होगी इन कंपेरिजन माइनस में अगर कहीं पे टेम्परेचर है। रिलेटिव ह्यूमिडिटी के बारे में ऑलरेडी हम लोगों ने डिस्कस कर लिया है यहाँ पे। तो ये एक ऐसा प्रोसेस होता है जिस प्रोसेस में जो एटमॉस्फेयर में जितना भी यहाँ पे मॉइस्चर होता है और भी मॉइस्चर यहाँ पे ये जो है एब्जॉर्ब नहीं कर पाता है, एक सैचुरेशन पॉइंट पे पहुंच जाता है एक पर्टिकुलर टेम्परेचर में। तो रिलेटिव ह्यूमिडिटी बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है Evaporation के टाइम में। यहाँ पे area of the evaporating surface यहाँ पे लगभग उतना ही मीन किया जा रहा है जो अमाउंट ऑफ वाटर अवेलेबल, यानी कि जितने एरिया में यहाँ पे इवापोरेटिंग जो सरफेस है ज्यादा एरिया होगा ज्यादा Evaporation होगा, यहाँ पे कम एरिया होगा Evaporation कम होगी। विंड स्पीड बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्टर प्ले करता है। तो विंड स्पीड मतलब क्या होता है कि सैचुरेटेड एयर जो होती है, सैचुरेटेड एयर मतलब यहाँ पे जो एयर की मॉलिक्यूल्स है वहां पे ये ऑलरेडी यहाँ पे क्या होता है कि जो एयर मॉलिक्यूल्स हो गई, फिर वाटर वेपर्स जो यहाँ पे कंटेंट होती है, ये इससे ज्यादा क्या करती है और भी यहाँ पे वाटर एब्जॉर्ब नहीं कर पाता है। यहाँ पे यहाँ पे सैचुरेशन पॉइंट पहुंच चुका है। तो अभी एयर क्या करती है इनकम्प्लीटली ये जो एयर मास को यहाँ पे इसको बहा के लेके चली जा, चला जाता है और इसको रिप्लेस कर देता है ड्राई एयर से। अभी ड्राई एयर मतलब क्या है कि यहाँ पे कुछ भी एकदम बिल्कुल ही वाटर मॉलिक्यूल्स नहीं होगा, तो वाटर मॉलिक्यूल्स नहीं होगा तो क्या होगा, Evaporation रेट यहाँ पे फास्टर हो जाएगा। तो Evaporation रेट फास्टर कैसे होगा, मान लीजिए कि एक रूम है और उस रूम में लगभग एक छोटा सा रूम है, मान लीजिए कि उस रूम की एबिलिटी जो है 100 लोगों को वहां पे एकोमोडेट करने की, वहां पे ऑलरेडी जो है 100 लोग अंदर रखे हुए हैं, तो डेफिनेटली आपको वहां पे अंदर जाने के लिए प्रॉब्लम हो जाएगी। लेकिन मान लीजिए कि इन 100 लोगों को बाहर जो है निकाल दिया गया, अभी ये रूम कंप्लीटली खाली है, तो डेफिनेटली बहुत ही इजीली आप इस रूम के अंदर जा पाओगे। सेम प्रोसेस यहाँ पे भी लागू होती है। जब एक सैचुरेटेड एयर मास में यहाँ पे पूरी कंप्लीटली यहाँ पे वाटर मॉलिक्यूल्स हो गई, यहाँ पे एयर पार्टिकल्स हो गई, ब्लॉक होगा, तो यहाँ पे Evaporation होगा ही नहीं, because already ये एरिया जो है फिल्ड है। जब ड्राई एयर मास यहाँ पे आ जाती है, रिप्लेस कर देती है विंड, तो क्या होता है कि इजीली यहाँ पे जो वाटर वेपर्स जो है यहाँ पे जो है अंदर चली जाती है। तो इससे क्या होता है कि विंड के वजह से यहाँ पे Evaporation भी फास्टर हो जाती है। नेक्स्ट यहाँ पे डिस्कस करेंगे एयर प्रेशर। तो एयर प्रेशर क्या होता है कि एयर के द्वारा जो नीचे एक प्रेशर एग्जर्ट किया जाता है, ऑलरेडी इसके ऊपर हम लोगों ने जो चैप्टर नंबर 8 में डिटेल में डिस्कस किया था, एटमॉस्फेयर प्रेशर क्या होती है, एयर प्रेशर क्या होती है। तो यहाँ पे जितना ही लोअर प्रेशर होगा यहाँ पे उस सरफेस में यहाँ पे जो है आ, जो हायर रेट ऑफ Evaporation होगा। अभी लोअर प्रेशर यहाँ पे होने से क्या होता है कि ज्यादा यहाँ पे जितना भी एयर मॉलिक्यूल्स की जो एक प्रेशर एग्जर्ट करेगी ये काफी कम होगी। तो गर्म जो एरिया होता है यहाँ पे ये लोअर प्रेशर होता है, तो उसमें एयर पार्टिकल्स की जो है डेंसिटी काफी कम होगी। जितना भी यहाँ पे ठंडा हो जाएगा एयर, इतना ही हैवी यहाँ पे जो है एयर प्रेशर यानी कि कॉन्डेंस वे में होगा, यहाँ पे डेंसिटी बढ़ जाएगी एयर मॉलिक्यूल्स की, तो वहां पे ऑब्वियसली Evaporation होने में भी प्रॉब्लम होगी। यहाँ पे खाली एयर में जितना एयर मॉलिक्यूल्स जो वाटर मॉलिक्यूल्स जो है वहां पे जा सकता है, लेकिन जो डेंस्ड एयर में वाटर मॉलिक्यूल्स एग्जर्ट होने में प्रॉब्लम होता है। तो लो प्रेशर सरफेसेस में क्या होता है कि लिक्विड जो होती है Evaporation रेट भी हायर होती है। यहाँ पे composition of water, composition of water मतलब यहाँ पे मान लीजिए कि जो भी पानी इवापोरेट हो रहा है, अगर उस पानी में यहाँ पे अलग अलग पार्टिकल्स हो गई, जैसे कि यहाँ पे सेलाइनिटी ऑफ वाटर के बारे में बात किया जा रहा है, यानी कि पानी जितनी नमकीन होगी उतना ही Evaporation स्लोअर होगा। यहाँ पे फ्रेश वाटर में जितना Evaporation होगा, सेलाइन वाटर में उतना ही कम Evaporation होगा। तो इसीलिए जो है पानी की कंपोजिशन भी बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है यहाँ पे। देन यहाँ पे Evaporation जो की बात किया जा रहा है कि जो ग्रीन एरियाज है, यानी कि हम लोगों ने ट्रांसपीरेशन के बारे में बात किया था, यानी कि जो प्लांट होती है ये प्लांट की रूट से जो यहाँ पे जमीन के नीचे से ये जो पानी एब्जॉर्ब करके लाती है, फिर प्लांट के पत्ते से जो यहाँ पे जो है Evaporation होते हैं उसको हम लोग बोलते हैं ट्रांसपीरेशन। अभी मान लीजिए कि कुछ ऐसी जगह है वहां पे बहुत ज्यादा पहाड़ी है, ग्रीनरी बहुत ज्यादा है, तो वहां पे क्या होगा, Evaporation भी फास्टर होगा। फॉर एग्जाम्पल अगर आपने देखा होगा जो मेघालय है, मेघालय की जो चेरापूंजी यहाँ पे, तो उस जगह पे क्या होती है कि बहुत ही बड़ी एरिया पे ग्रीनरीज है, तो वहां पे जितना Evaporation होगा उससे क्या होगा, Condensation होगा, फिर Condensation के बाद यहाँ पे प्रेसिपिटेशन होगा, तो उसके बारे में भी हम बात करेंगे। तो क्या होगा, मेघालय के चेरापूंजी, मौसिनराम, वहां पे जितना बारिश होती है in comparison to the Mumbai, Mumbai में आपको उतना बारिश कभी नहीं मिलेगी। बिहार में जाइए, बिहार में उतनी बारिश नहीं मिलेगी। लेकिन यहाँ पे क्या होता है कि एक चीज देखिए, बिहार में भी बहुत बड़ी बड़ी एरियाज है जहाँ से Evaporation हो सकती है, अलग अलग जगह पे है, लेकिन इन कंपेरिजन वहाँ पे जहाँ ग्रीनरी एरियाज ज्यादा होती है वहाँ पे जो है Evaporation रेट भी फास्टर होता है। नेक्स्ट यहाँ पे बात करेंगे जो Condensation. Evaporation को लगभग हम लोगों ने डिटेल में डिस्कस कर लिए हैं जो जो मेन फैक्टर्स के साथ यहाँ पे। तो Condensation क्या होती है, transformation of water vapour into water, यानी कि जो Water वेपर है उस Water वेपर को जब Water में हम लोग ट्रांसफर होते हैं, होते देखते हैं, तो उस प्रोसेस को बोलते हैं Condensation. तो Condensation जो होती है इस प्रोसेस में लॉस ऑफ हीट होता है। तो लॉस ऑफ हीट कैसे होता है, मान लीजिए कि यहाँ पे ये Water है, ये Water जब यहाँ पे क्या होती है कि जब ये वेपोराइज होता है तो इसमें क्या होता है कि हीट एनर्जी ऑलरेडी यहाँ पे एग्जर्ट होता है, तो हीट एनर्जी के साथ जो Water वेपर होती है, ये Water वेपर में Water के साथ जो एनर्जी यहाँ पे इंक्लूडेड होता है। अभी क्या होता है कि Water वेपर से जब ये फिर से Water में, Water मॉलिक्यूल्स में कन्वर्ट होगा, तो इस ये क्या करेगी, जो एक्सेस हीट इसमें लग गया था ये हीट इसको रिलीज करेगी, तो इस हीट को हम बोलते हैं लेटेंट हीट। तो यहाँ पे जो है Condensation में हीट की जो है लॉस होती है यहाँ पे। तो यहाँ पे क्या होती है कि एयर जब यहाँ पे कूल होती है तो उसकी जो कैपेसिटी और भी Water वेपर जो एब्जॉर्ब करने की जो कैपेसिटी होती है ये बंद हो जाती है। तो इसमें Water वेपर की जो मॉलिक्यूल्स है, जो एक्सेस मॉलिक्यूल्स है वहां पे ये क्या करती है, लिक्विड फॉर्म में कंडेंस हो जाती है। तो इसको अगर हम लोग एक ग्राफ के तरीके से समझेंगे तो आपको ज्यादा अच्छी से समझ में आ जाएगा यहाँ पे। तो देखिए कि एक ऐसा सिचुएशन है यहाँ पे, मान लीजिए कि ये जो है बर्फ है जो सॉलिड स्टेट में है, यहाँ से हम लोगों ने इसको जो है हीट देना शुरू कर दिया। ग्रेजुअली यहाँ पे क्या होगा, हीट बढ़ते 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 ये सॉलिड लिक्विड स्टेट में पहुंच जाएगा। तो इसके बाद जब यहाँ पे हीट देंगे ये क्या होगा, लिक्विड फॉर्म में चली जाएगी। तो इस प्रोसेस को हम बोलते हैं मेल्टिंग। अभी मेल्टिंग को हम लोगों ने फिर से अगर यहाँ पे फ्रीज कम फ्रीज कर दिया, यानी कि इससे जो है हीट को यहाँ पे खत्म सोख लिया, इसको फ्रीज कर दिया, तो फिर से ये सॉलिड बन जाएगी। अभी जो ये लिक्विड बन चुकी है उसको अगर फिर से यहाँ पे जो है इसको हीट देते चले गए तो एक ऐसा टाइम आएगा यहाँ पे, उस टाइम में क्या होगा, ये जो है एक पॉइंट में यहाँ पे वेपोराइज होना शुरू हो जाएगा यहाँ पे। अभी वेपोराइजेशन के बाद यहाँ पे फिर से अगर इसको कंडेंस होना, इसको और भी कूल डाउन करेंगे तो इसको Condensation की वजह से ये लिक्विड प्रोसेस से जो है फिर से, सॉरी गैसियस प्रोसेस से फिर से ये लिक्विड प्रोसेस में चली जाएगी। और जब इसको जो Evaporation के एक पॉइंट के बाद यहाँ पे जो है ये लिक्विड गैसियस प्रोसेस में पहुंच जाती है। तो ये होता है जो हीट प्रोसेस से हम देते हैं। सेम प्रोसेस अगर देखेंगे हम लोग जो है एनर्जी इनपुट सॉलिड सॉलिड से यहाँ पे जब पहुंचते पहुंचते एनर्जी बढ़ते बढ़ते यहाँ पे क्या हो जाती है कि एक ऐसा पॉइंट आती है, इस पॉइंट में क्या होता है कि फेज चेंज होती है, यानी कि मेल्टिंग होती है। तो इसमें क्या होती है, ये लिक्विड फॉर्म में रहता है, लिक्विड फॉर्म से यहाँ पे फिर से एनर्जी आते आते यहाँ पे क्या होती है, ये Evaporation पॉइंट में आती है, फिर Evaporation पॉइंट से यहाँ से जो गैसियस फॉर्म में आते हैं। अभी गैसियस फॉर्म से जब लिक्विड फॉर्म में आती है, इस प्रोसेस को हम बोलते हैं Condensation. देन यहाँ पे अगर कंडेंस लिक्विड प्रोसेस से यहाँ पे जब हम लोग इसको फिर से uh, अगर इसको सॉलिड प्रोसेस में लाना है तो इसको हम फ्रीजिंग प्रोसेस से ला सकते हैं यहाँ पे। तो या फ्रीजिंग प्रोसेस यहाँ पे जो है हम एक्सटर्नली भी ला सकते हैं, या भी नेचुरली अगर यहाँ पे जो है टेम्परेचर बहुत ही कम होगी ऑटोमेटिक यहाँ पे फ्रीजिंग पॉइंट से आ जाएगी। जब गैसियस स्टेट से इमीडिएटली कुछ भी water droplet immediately solid state से आती है तो उस प्रोसेस को हम बोलते हैं सब्लिमेशन प्रोसेस। तो इसके बारे में भी ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। तो अलग अलग फॉर्म्स ऑफ Condensation के बारे में डिस्कस करेंगे यहाँ पे। तो ऑलरेडी ड्यू क्या होती है, ड्यू पॉइंट क्या होता है, थोड़ा सा हम लोगों ने डिस्कस किया था। तो क्या होता है कि यहाँ पे देखिए कि Atmosphere में यहाँ पे जितने भी वाटर पार्टिकल्स है तो एक ऐसा पॉइंट आ जाता है जिस पॉइंट में क्या होता है कि एक पर्टिकुलर टेम्परेचर में ये जब ये कूल डाउन होना शुरू करता है टेम्परेचर, इसका क्या होता है कि जो ability to absorb water vapour जो है ये बंद हो जाती है, इससे ज्यादा ये वाटर एब्जॉर्ब नहीं कर पाता है। तो इससे क्या होता है कि जो एक्सेस वाटर मॉलिक्यूल्स है, ये एक्सेस वाटर मॉलिक्यूल्स जो है in the form of water ये छोड़ना शुरू करती है। तो ये जो होती है जनरली जब ठंड आ जाती है यहाँ पे ग्रेजुअली, हम लोगों ने डिस्कस किया था कि जैसे कि आ, जो दिन सर्दियों में जैसे कि आपने देखा होगा कि पूरे दिन के जो बाद जब ग्रेजुअली यहाँ पे अंधेरा होता है तो टेम्परेचर कूल डाउन होता है। तो इसमें क्या होता है कि घास के ऊपर, यहाँ पे स्टोन्स के ऊपर, यहाँ पे प्लांट लीव्स के ऊपर जो है ड्यू की फॉर्मेशन होती है। तो ड्यू की फॉर्मेशन की होती है, ग्रेजुअली टेम्परेचर कूल डाउन हो गया है, यहाँ पे ability to hold excess water vapour ये बंद हो चुका है। तो एक्सेस वाटर वेपर जो है in the form of water के रूप में बिकॉज ऑफ Condensation यहाँ पे देखना शुरू हो जाता है। तो एक चीज देखिए यहाँ पे Condensation के लिए जो यहाँ सॉरी यहाँ पे जो ड्यू के लिए ड्यू की फॉर्मेशन के लिए जो Condensation होती है यहाँ पे, इस ड्यू पॉइंट की जो टेम्परेचर यहाँ पे फ्रीजिंग पॉइंट से ज्यादा होना पड़ेगा। यानी कि मान लीजिए कि लगभग यहाँ पे 25 डिग्री सेंटीग्रेड में अगर ड्यू की फॉर्मेशन हो रही है तो ये डेफिनेटली जो है फ्रीजिंग पॉइंट से ऊपर ही है। अगर यहाँ पे जो ये 25 से अगर नीचे चला गया, यानी कि एटमॉस्फेरिक जो टेम्परेचर यहाँ पे अगर मान लीजिए कि माइनस फाइव डिग्री सेंटीग्रेड है, तो यहाँ पे ड्यू की फॉर्मेशन अलग तरीके से होगी। तो इसको हम बोलते हैं Frost. Frost के बारे में भी हम डिस्कस करेंगे। अभी ड्यू की फॉर्मेशन के लिए जो आइडियल कंडीशन है, क्लियर स्काई होना चाहिए। जनरली अक्सर सर्दियों में क्लियर स्काई होता है, काम एयर, यहाँ पे काम एयर होना पड़ेगा, बहुत ही ज्यादा विंड होगी तो प्रॉब्लम हो जाएगी। हाई रिलेटिव ह्यूमिडिटी होनी पड़ेगी। हाई रिलेटिव ह्यूमिडिटी तभी होगी जब सैचुरेशन पॉइंट आ जाएगा। कोल्ड एंड लॉन्ग नाइट्स यहाँ पे, यानी कि ऑब्वियसली हम लोग देखते हैं कि इक्विनॉक्स के बाद, यानी कि ट्वेंटी थर्ड सितंबर के बाद जो क्या होता है कि ग्रेजुअली नाइट टाइम की जो ड्यूरेशन है बढ़ती जाती है, तो ड्यू की फॉर्मेशन भी ज्यादा होते रहते हैं। तो घासों में अक्सर आप लोगों ने ऐसे देखे होंगे जो ड्यू हो गए, लीव्स में होती है, स्टोन्स में देखने को मिलते हैं ऐसे ड्यूज जो होती है, because यहाँ पे वाटर वेपर जो है अपनी एक्सेस वाटर, Atmosphere में जो वाटर वेपर होता है अपने एक्सेस वाटर वेपर को पानी के रूप में छोड़ देती है through the process of condensation. Next बात करेंगे हम Frost. Frost की फॉर्मेशन भी सेम होती है, लेकिन इसमें मेजर डिफरेंस क्या है कि ड्यू में जनरली हम लोग को इंडिया में ड्यू देखने को मिलता है, लेकिन यही सिचुएशन अगर आपको जो है जो ठंडी कंट्रीज होगी तो वहां पे Frost के रूप में दिखाई देगा। तो बहुत ही ठंडी जगहों पे मान लीजिए कि जो यूरोपियन कंट्रीज हो गई, नॉर्दर्न अमेरिकन कंट्रीज जो कनाडा हो गई, यहाँ पे रशिया हो गई, तो वहां पे क्या होता है कि ठंडियों में, सर्दियों में टेम्परेचर जो है जीरो डिग्री सेंटीग्रेड से नीचे चली जाती है, यानी कि माइनस फाइव डिग्री सेंटीग्रेड तक पहुंच जाती है। तो दिन में तो यहाँ पे नॉर्मल रहता है, लेकिन रात को ग्रेजुअली यहाँ पे क्या होगा, जब वाटर वेपर जो है यहाँ पे सेम प्रोसेस होता है ड्यू फॉर्मेशन का, जो प्रोसेस होता है यहाँ पे एक्सेस जो वाटर वेपर यहाँ पे एब्जॉर्ब नहीं कर पाता है। तो एक्सेस वाटर वेपर क्या होता है कि in the form of snow जो होती है, sorry in the form of water यहाँ पे छोड़ने की कोशिश करती है, लेकिन ये water vapour because of the temperature की वजह से इमीडिएटली यहाँ पे जो है आइस का, आइस क्रिस्टल का रूप ले लेती है यहाँ पे। तो इसी को हम बोलते हैं Frost. तो Frost के लिए यहाँ पे जो Condensation होती है बिलो the freezing point, यानी कि जो फ्रीजिंग जीरो डिग्री सेंटीग्रेड से नीचे होना पड़ेगा जो ड्यू पॉइंट है यहाँ पे। तो ये एक्सेस मॉइस्चर जो है यहाँ पे माइन्यूट आइस क्रिस्टल में फॉर्मेशन हो जाती है। तो Condensation की जो प्रोसेस है ड्यू फॉर्मेशन या फिर Frost फॉर्मेशन सेम होता है। इसमें डिफरेंस यही है कि ड्यू में जो टेम्परेचर होता है ये जीरो डिग्री सेंटीग्रेड से ऊपर में होता है और जो Frost में जो टेम्परेचर होता है ये जीरो डिग्री सेंटीग्रेड से नीचे होता है। तो अक्सर आप लोगों ने कभी मूवीज में या फिर अगर आप गए होंगे तो ऐसे सिचुएशन देखे होंगे। तो यहाँ पे देखिए कि जो भी हम लोगों ने एग्जाम्पल डिस्कस किया था कि जो ग्रीन पत्तों पे जो ड्यू की फॉर्मेशन होता है, तो यहाँ पे जो है पत्तों में यहाँ पे जो है Frost जब होती है यहाँ पे, तो क्या होता है कि पानी की जो मॉलिक्यूल्स है, वाटर मॉलिक्यूल्स है, ये इमीडिएटली फ्रीज होके माइनर आइस क्रिस्टल में कन्वर्ट हो जाती है। तो ऐसे कुछ दिखने लगता है वहाँ पे। आप घास के ऊपर भी यहाँ पे अगर वॉक करोगे तो आपको वहाँ पे Frost फील होगा। यहाँ पे सड़कों पे भी जब वॉक करोगे मिड नाइट के टाइम में तो वहाँ पे भी Frost आपको फील होगा यहाँ पे। नेक्स्ट बात करते हैं यहाँ पे Fog. तो Fog क्या होता है, यहाँ पे temperature of the air mass यहाँ पे जब बहुत ही लार्ज क्वांटिटी में है तो यहाँ पे कुछ एक्सटर्नल फैक्टर्स हो गई, यहाँ पे स्मोक हो गई, यहाँ पे जो स्मोक पार्टिकल्स हो गए, तो वहाँ पे क्या होता है कि ये सब भी जो यहाँ पे मिक्स हो जाती है। तो इसके साथ जो डस्ट पार्टिकल्स के साथ ये जब कंडेंस होती है तो क्या होती है कि यहाँ पे ये थोड़ी सी हैवी हो जाती है, तो नियर टू द ग्राउंड तक यहाँ पे पहुँच जाती है। तो यहाँ पे क्या होता है कि एक ऐसा सिचुएशन क्रिएट कर देता है जहाँ पे बहुत ही ज्यादा Water वेपर के मॉलिक्यूल्स होगी यहाँ पे, और because of यहाँ पे क्या होती है कि ये डस्ट पार्टिकल्स या स्मोक पार्टिकल्स उसको एब्जॉर्ब कर लेती है तो ग्राउंड के नीचे आती है यहाँ पे। तो fog is nothing but a mini cloud है यहाँ पे, जहाँ पे Condensation होते रहता है और आप लोग को वहाँ पे देखते हुए मिलता है। तो इससे क्या होता है कि विजिबिलिटी काफी ज्यादा कम हो जाती है। ज्यादातर जो अर्बन एरियाज में, दिल्ली में आपने सुना ही होगा कितना ज्यादा Fog की वजह से यहाँ पे प्रॉब्लम हो जाती है, क्योंकि ये स्मोक पार्टिकल्स को अपने आप में एब्जॉर्ब करके रख लेती है। तो यहाँ पे इस सिचुएशन से क्या होती है कि बहुत ही ज्यादा विजिबिलिटी कम हो जाती है। अभी Fog और स्मोक को अगर यहाँ पे एक साथ जो मिस के जो कंडीशन होती है उसको बोला जाता है स्मॉग। तो फॉगी सिचुएशन में अक्सर ऐसे ही आपको कुछ दिखाई देगा। तो यहाँ पे क्या होती है कि क्लीन एयर नहीं है, यहाँ पे बहुत ही ज्यादा पोल्यूशन है, तो डस्ट पार्टिकल जो है यहाँ पे Atmosphere के साथ मिक्स होकर यहाँ पे जो ग्राउंड के नीचे तक आ गया, तो विजिबिलिटी काफी कम हो जाती है। तो चारों तरफ व्हाइट को व्हाइट जैसी सिचुएशन देखने को मिलेगा यहाँ पे। नेक्स्ट बात करते हैं यहाँ पे Mist. तो Mist और Fog जो है लगभग इक्वल ही है, दोनों दोनों की फॉर्मेशन एक तरफ की होती है, लेकिन यहाँ पे क्या होता है Mist में ज्यादा मॉइस्चर कंटेंट होता है in comparison to the fog. तो वहाँ पे जितने भी Water मॉलिक्यूल्स की जो न्यूक्लियर है यहाँ पे ज्यादा मॉइस्चर एब्जॉर्ब कर लेती है। ज्यादातर माउंटेन एरियाज में Mist को देखने को मिलता है, जहां पे राइजिंग वार्म एयर जो है, वार्म एयर ऊपर इमीडिएटली चली जाते हैं यहाँ पे। तो ये जो है ठंडी एरियाज की जो स्लोप होती है वहां पे जब मीट होती है तो ज्यादातर ऐसे जगह पे जो Mist को देखने को मिलता है। तो Mist में क्या होती है, Water ड्रॉपलेट्स हो या फिर जो मॉइस्चर कंटेंट काफी ज्यादा होता है और थोड़ा सा in comparison to the fog यहाँ पे विजिबिलिटी जो है क्लियर होती है, यानी कि Mist में थोड़ी सी विजिबिलिटी अच्छी दिखने को मिलता है। तो Mist और Fog लगभग यहाँ पे एक ही टाइप के होते हैं। अगर आप लोगों ने Mist का कुछ देखना होगा तो ऐसा जो कोहरा होता है यहाँ पे स्मोक पार्टिकल्स की यहाँ पे जो है क्वांटिटी कम होती है और मॉइस्चर की क्वांटिटी काफी ज्यादा होती है। तो ऐसा आपने कोई थोड़ा सा ऐसा कोहरे की तरह जगह भी देखे होंगे बहुत सारी जगहों पे, नदियों के पास, यहाँ पे पहाड़ों के एरिया में, तो यहाँ पे ये Mist की फॉर्मेशन होती है। तो ये जो है ज्यादा मॉइस्ट होता है in comparison to the fog. तो इस पार्ट में हम लोग इतना ही डिस्कस करेंगे। काफी सारे इंपॉर्टेंट इंटरेस्टिंग पॉइंट है जो हम लोगों ने यहाँ पे डिस्कस किया। तो जो भी बुक्स यहाँ पे रेफर किया है, always starting from the NCERT physical geography, आप बिना कुछ सोचे समझे इसको जो है आप फॉलो कर सकते हैं। बेस्ट बुक है आपकी बेसिक कॉन्सेप्ट को क्लियर करने के लिए, तो ये डेफिनेटली इसको पढ़नी ही है आपको। जब ह्यूमन ज्योग्राफी, इकोनॉमिक ज्योग्राफी पढ़ेंगे हम NCERT के बुक से ही शुरू करेंगे। GC Leong की बुक भी आप फॉलो कर सकते हैं, जियोमॉर्फोलॉजी और बहुत सारे पार्ट्स को बहुत अच्छी तरीके से समझाया हुआ है। या फिर अगर आप लोग को यहाँ पे थोड़ी सी एडिशनल इंफॉर्मेशन चाहिए, स्पेशली मेंस के लिए थोड़ी सी एडिशनल इंफॉर्मेशन चाहिए होता है, क्योंकि NCERT में बेसिक चीजें दी हुई है, थोड़ी सी एडिशनल इंफॉर्मेशन के लिए कभी कभी Physical Geography का सविंद्र सिंह की बुक भी आपको रेफर करना पड़ सकता है यहाँ पे। और जनरल स्टडीज का जो बुक है, Manohar Pandey जी का जो बुक है, यहाँ पे आप geography, economy, history, environmental science सब कुछ सब्जेक्ट आपको एक ही बुक में मिल जाएगी। अभी क्या है कि इन सभी बुक्स के लिंक मैंने जो डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं, वहां से आप उसको ऑनलाइन परचेज कर सकते हैं। और देखिए एक चीज हमेशा याद रखिएगा, अच्छे से अच्छा नोट्स आपको क्यों ना मिल जाए, लेकिन जो स्टैंडर्ड बुक्स होते हैं उसका कुछ भी रिप्लेसमेंट नहीं होती है। तो always go for standard books. तो इन सब बुक्स को आप ऑनलाइन परचेज कर सकते हैं। अगर ऑनलाइन परचेज करेंगे तो डेफिनेटली आपको यहाँ पे काफी डिस्काउंट भी मिलेगा और आपकी टाइम की भी बचत होगी। तो नेक्स्ट पार्ट में हम डिस्कस करेंगे क्लाउड की फॉर्मेशन, जो Condensation का ही एक फॉर्म होता है, और प्रेसिपिटेशन। तो पार्ट थ्री में हम डिस्कस करेंगे। See you in the next video. और ये वीडियो अगर आप लोग को अच्छा लगा, इसको प्लीज लाइक कीजिए, इसको सब्सक्राइब कीजिए, इसको शेयर कर दीजिए, क्योंकि ऐसे वीडियोस बनाने के लिए हम लोग को बहुत ज्यादा मेहनत और रिसर्च की जरूरत होती है, और आप लोगों का सपोर्ट हम लोग को बहुत ज्यादा इंस्पायर करता है और भी हार्डवर्क करने के लिए। तो आज के लिए बस इतना ही। देखते रहिए Study Rise. Take care, thank you and जय हिंद।